इसके पनाना होगा पर यहां से नमस्कार मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ अपनी चैनल रमन इंडियन पर दोस्तों आप सभी को राम राम है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज अजमेर का आउट्रीच केंप था जो 11 जास चलकर 2 बज़े तक में संपन होने वाली थी अभी मैं पहला बैच करके आ गया हूँ और आप लोगों को सभी से मुखातिब भी कराऊंगा कि अंदर क्या-क्या बाते हुई रेल्वेज चेर्मेन साब हम ने हम लोगों को क्या असबसंद दिया है इन सभी बातों को जनकारी मैं आप लोगों को दूंगा वीडियो में बने रहिएगा और मैं आप लोगों को सब कुछ दिखा रहा हूँ य यह आप देख रहे हैं यह आरार्बी अजमेर बोट का कार्याला है यहां पे सभी बच्चे रुकिन से दोस्तों जब मैं 23 तारिक को आउट्रीच खतम होने के बाद अजमेर से अपने घर के लिए चला तो मैं 25 तारिक को घर पहुंचा और घर पहुंचने के बाद मुझे बहुत सारी ठकावाट आ गए थी तवित खराब हो गया था इसलिए मैं 25 को और 26 को वीडियो नहीं बना पाया इसलिए यह वीडियो मैं आज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ हाई फ्रेंज वेलकम तो मैं चैनल रमन इंडियन आप सभी गस्वागत हैं मेरे अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज हम बात करेंगे कि अजबेर के आउट्रीच केंप में क्या क्या हुआ उन सारी बातों को आज हम आपके सामने रखेंगे दोस्तों मैं सबसे पलिए बता दू कि आउट्रीच केंप किसी भी वोट का हो उसमें क्या निर्ने होने है और उस पर क्या चर्चाय होगी यह सभी कॉमन है और अवर इंडिया में जितने इपोड का आउट्रीच केंप निकल रहा है लगबग-लगबग में सभी का हूं और अपनी संसंयं को दूर करने के लिए आप अपने बोट में पहँचे झाल स्था मिलिए आउस्टीच क्का आउजन क्या गया है सभी बोट के द्वारा कुछ ब्रकार भी है तो लगे गई चलिए मैं आप लोगों को आज यह बताना चाहता हूं कि अजमेर बोट में जब यह केम्प का आज़न हुआ तो हम लोग 23 तारीक को वहाँ पहुँचे और उसके अंदर क्या-क्या बाते हुए चेर्मेन साब आके जितने भी वेटिंग के कंडिडेर थे हुए उन सभी से क्या-क्या बातचित हुए मैं आप लोगों को आज उन से रु ऋब इसक्तिकत नहीं है यह सामुहिक है और जब बात सामुहिक आती है सारवजनिक आती है तो सभी के द्वारा एक साथ unity बना कर चलना काफी फैसे फाय्देमंद होता है और unity हम लोगों में बनी भी है हर एक board के लरकों से रूप बरू होता रहता हूं सबकुछ पता चलता है कि कि कीающ boarding में क्या बहुतल में हो रहा है कहां बाय RTI के द्वारा जो रिपोर्ट निकल कर आई थी कि उसमें 700 क्या सपास वेटिंग कंडिडेट है लेकिन 700 जब वेटिंग कंडिडेट है तो फिर 500 से 300 बच्चे ही 23 तारिक को अजमेर क्यों पहुँचे अपने वोट क्यों पहुँचे हो सकता है 24 को भी कुछ बच्चे आए इसका सीधी सी बात का मतलब यह है कि उन्हें जोब में इंट्रेस्ट नहीं है वो किसी अच्छे जोब पर कावीज होंगे तो चलिए हम लोग अंदर की बाते करते हैं कि वहां चेर्में साब हों लोग क्या-क्या बोले वहां उनसे क्या-क्या बात चीत हुई तो आज इसी बच्चे वेटिंगे हैं जो अजमेर के आउट्रिच के गए होंगे उन्हें तो सारी बात पता हो ही होगी लेकिन जिन बच्चों तक यह जानकारी नहीं पहुँची है मैं उनको यह बताना चाहता हूं कि वहां क्या-क्या बते हों सबसे पहला बात तो चालिस-चालिस का ग उनंदन हुआ उसके बाद सबसे पहला बोल दिये कि मैं आप लोगों को कुछ सम्झाना चाहरा हूं आपके संकाओं को मैं दूर करूंगा उसके बाद आपके जो मन में प्रश्ण होंगे वो आप प्रश्ण उठा सकते हैं तो चेर्मेन साब ने बोला कि सबसे पहला बात त इसलिए रखा जाता है कि ताकि हमें अगर जरुरत पर जाए हमने डेर गुना सीट इसलिए मंगा कर रखा था कि अगर कोई बच्चे जुएन नहीं करते हैं किसी का किसी कारण वास से दूसरे किसी चीज में अच्छे से हो जाता है तो उनका पोस्ट खाली रहेगा तो से लेकर उनको भरा जाएगा लेकिन 2018 के इत्यास से लेकर अभी तक यह भी बात आपको माननी होगी कि बहुत सारे बच्चों का वेटिंग किलियर हुआ है और आप बोल रहे हैं कि सर हमारा मेडिकल भी किलियर हो गया है हमको जुआ दिया जाए है तो आप हमें यह बताई एक जिस समय आप फॉर्म भर रहे थे चैरवस्था ने बोला उस समय आप मेडिकल फिट थे तुब भर रहे थे आपके मिन में जरूर होगा कि मैं मेडिकल फिट हूँ इसलिए मैं फॉर्म हिलब कर रहा हूं तो यह कोई बरी मुद्दा नहीं है कि आप वेटिंग के लिए हैं तो आपको और मेडिकल के लिए हैं तो आपको जौब दे दिया जाए लेकिन अगर सीट है खाली होती है अगर दिल्ली से डिमांड आएगी तो हम उस सीट को जरूर भरेंगे लेकिन उसके बाद इसी तरह चर्चा है बहुत सारी चर्चा है हुई पारमेडिकल के बारे में चर्चा हुई जेए के बारे में चर्चा हुई पारे में चर्चा हुई बहुत सारी चर्चा है हुई और लगभग लगभग सभी का सभी बा लेकिन एक बात मैं अब ये मेरा कहना है कि हमारे जितने भी एक्टिव मेंबर है वो किसी बोड के हो हमारे अपने बोड के हो इन लोगों के प्रियास के दुआरा इन लोगों ने जो पिछले तिन्चार महनों में छो महनों में जो ये लोग अपना परिस्रम किये हैं बोड जा कि इस outreach camp के माध्यम से यह भी निश्कर्ष निकाला जा सकता है कि किस बोड में कितने बच्चे को जॉब की आवश्च सकता है कितने बच्चे इस outreach camp में भाग लेते हैं उनके बाद इनका अपना कार्ज करम सुरू होगा कि किस बच्चे को कहां अर्जेस्ट करना है क्योंकि बोड प्रेशर बना हुआ है कि सबका वेटिंग किलियर हो तो यह सारी बाते हैं कुछ राजनितिक मुद्दाएं भी है उनके हिसाब से भी वेटिंग किलियर होना चाहिए उनके बाद जब हम लोगों का पारी आया सवाल पूछने का तो उनमें से एक विदार्थी ने पूछा कि सर जिस बच्चे का एवन मेडिकल किलियर है उसको और सैको किलियर हो उनको एलपी में जौब दिया जाए तब चेर्वेंज साब ने कहा कि एक बात बताईए आप उन सकतर के आसपास था अगर मैं आपको एलपी में जौइनिंग देता हूं तो कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जो 68-65 लेकर घर बैठे हुए तब तो उनका सिधा सा जबाब आएगा कि सर हमारा रही करके आप अधर बच्चों का एलपी में जौइनिंग दे रहे हैं तब तो यहा और अधिकारी सा लोगों का कहना था कि आप हमें कुछ ऐसी बाते बताइए जिनके दवारा आपका वेटिंग किलियर हो सके आपके पास कुछ ऐसी राय है कुछ ऐसा सजेशन है जो हम लोगों से बाहर हो तो आप उस बातों को रख सकते हैं कि सर इस माध्यन से आप वेटिं लागों होना चाहिए और मल्टी इस्कुल के द्वारा सभी का वेटिंग किलियर हो जाएगा तब अधिकारी बोले कि मान लिजे मल्टी इस्कुल लागिव हो जाए तो यह पॉसिवल नहीं है क्योंकि अगर कुछ बच्चे इलेक्ट्रिसियन के हैं और वो तार जोरना और इलेक्ट्रिक काम जानते हैं तो ऐसा तक मैं उसको पलंबर में दे दूसी और काम होता है नल पाइप करना और ही साहि बोस्तार काम है जो शब कर आया उसके बाद जो अजमेर वोट से 10-10, 2022 को जो पैनल लागव हुआ था उनके कुछ बच्चों को नोटिफिकेशन नहीं गया था और उनको डिविजन एलर्टमेंट नहीं हुआ था ऐसे बच्चे भी वहां पहुंचे थे तो उनका वहां पर नाम अलग सी लिखा गया कि आपको नोटिफिकेशन भेजा जाएगा बहुत ही जल्द उसके बाद यही सारे बाते हुए तो उन अधिकारी को दोबरा बोला गया कि ठीक है कुछ बच्चों का डिमांड हुआ है और उनके डिमांड को हम लोग फुल्फिल कर रहे हैं बहुत ही जल्द आप लोगों को खुसकबरी मिलेगी लेकिन सवाल यह है कि केवल कुछ बच्चों का होगा फिर बाकी जो बच्चे बच जाएंगे उनके लिए क्या होगा तप फिर अधिकारी ही बोलते हैं कि इस पैनल का वैलिट्री जो है वो 31 दिसंबर 2022 तक की है और 31 दिसंबर 2022 तक जितने विद्यार्ति को हमें लेना होगा वो हम ले लेंगे और उसके बाद जो विद्यार्ति बच्चते हैं तो उन बच्चों का अगर दिल्ली से पैनल की वैलिट्री बरहने का डेट निकल के आता है तो मुझे लगता है कि जून 2020 तक का अगर वेटिंग अगर पैनल की वैलिट्री बरहा दिया जाए अगर पूरा 2020 ले लिया जाए तक तो और अची बात है तो अगर पैनल के वैलेटी का डेट बरता है तो जितने भी stand-by candidate हैं उन सभी का वेटिंग किलियर होने के 100% चांक बन जाते हैं ऐसा आधिकारी ने कहा है और जाहिर सी बात है कि अगर पैनल की वैलेटी बरती है तो सब का कि वैलेटिंग के लिए हो जाएगा तो यहीं सारी बाते हैं बाकी बात तो आप लोगों को पता चलता ही रहता है मेरे से जितना हो पाया मैं उतना आपको जानकारी कि देरा आगे भी कोई अगर अशी अपडेट निकल कर आएगी तो मैं आप लोगों को सारी बाते बताऊंगा और एक बहुत जरूरी बात मैं अभी करना चाहता हूं कि दोस्तों हमें आपस में किसी भी बातों को लेकर कोई मुद्दा नहीं उठाना है अगर हम आपस में फ अभी तक तो ऐसे गुजार रहे था लेकिन अब जाकर आपी समचिए कि हम सभी जब एक हुए हैं हम लोगों का बात जब एक हुआ है हम लोगों का सारी बाते जब हम लोग मिल कर कर रहे हैं तो आज इसका नतिजा है कि आउट रिंज के अप लगना शुरू हो गया है यह इ विदार्ति वहां से हटने का नाम नहीं ले रहे हैं तो इन सारे बातों का परिनाम है कि आज आउट रिच के अपका आउजन किया गया है और बहुत ही जल्द सभी का 100% वेटिंग के लिए हो ऐसी ही हमारी सुपकावन आये हैं और किसी बातों के लेकर हमें आपस में जगरा नहीं है बात रही फंडिंग की तो जो भी हमारे एक्टिव मेंबर हैं वो तो लगातार परियास करी रहे हैं ऐसे तो नहीं है कि जितना भी फंडिंग होता है दस पांच लाक रुपया हो गया होगा तो अपना घर मेकान बना लेगा ऐसा तो नहीं है 200-400-1000-2000 ऐसे करके पैसा आता है उनको सही दिशा में हमारे एक्टिम मेंबर लगाते ही हैं तो मैं आप लोगों से हाथ जोनकर निवेदन करता हूं कि आप लोग आपस में बिल्कुल भीना लरें किसी भी बातों को लेकर हमारी और आपकी बाते एक है ऐसा नहीं है कि कोई अगर टेक्नीशन का सब्सक्राइब लगाते हैं तो यहीं सारे बाते हैं फिर कोई ऐसे अपडेट निकल कर आएगी तो मैं आप लोगों से बिल्कुल रुबरु होंगा तब तक के लिए जय हिन जय भारत